Body building का शौक, मसल्स बनाने हैं, जिम जाना है, बहुत स्ट्रॉन्ग मसल्स होने चाहिए, और इस सब में कई बार जो यंग बॉयज़ हैं या जिनको मसल्स बनाने का बहुत ज़्यादा शौक है, वो एक गलती कर जाते हैं। वहाँ पे वो स्टार्ट कर देते हैं एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स का लेना। एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स में बड़ा कॉमन एक इंजेक्शन है जिसको deca durabolin के नाम से जाना जाता है। इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगता है, बहुत ही विस्कस होता है। हालांकि इसको थेरेप्यूटिकल जब यूज़ किया जाता है तो osteoporosis में इसको दिया जाता है, वीकनेस हो, मसल्स की वीकनेस में इस इंजेक्शन के दिया जाता है। ये ज़रूरी भी है उन लोगों के लिए जहाँ पे इसकी ज़रूरत है। लेकिन अगर आप इसकी डोज ज़्यादा लेने लगें सिर्फ इसलिए कि आपको अपना बॉडी बिल्ड करना है, तो इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं जो आपको लॉन्ग टर्म में जाके बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं। जब आप एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक तो जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो बड़ा होने का डर हो जाता है, gynecomastia हो सकता है आपको बाद में, जिसके लिए हो सकता है आपको सर्जरी कराने की भी ज़रूरत पड़े। उसके अलावा जो आपका लिबिडो है, यानी कि जो आपकी सेक्स की डिज़ायर है, वो भी कम हो जाती है, उसको भी सप्रेस करता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो आपका टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स हैं आपके शरीर के अंदर, उसको भी रिड्यूस करता है। तो अगर उसको रिड्यूस करेगा तो आपको बाकी कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे। इसलिए आपने देखा होगा कि जिम जिम में जब जो लोग deca durabolin ले रहे होते हैं उनको टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शंस भी दिए जाते हैं। लेकिन अगर आप टेस्टोस्टेरोन भी ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो उसका रिवर्स इफेक्ट भी होता है। हालांकि टेस्टोस्टेरोन को मेल हार्मोन कहा जाता है, लेकिन अगर उसकी मात्रा खून के अंदर ज़्यादा हो जाए तो फिर वो भी आपकी सेक्स डिज़ायर को कम करेगा। उसके अलावा और भी कुछ कार्डियक लक्षण आ सकते हैं या दूसरे हार्मोनल इम्बैलेंसेस भी हो सकते हैं जिससे आपकी सेहत बिगड़ सकती है। तो कभी भी इन इंजेक्शंस को बिना डॉक्टर की एडवाइस के ना लें, चाहे आपका जिम ट्रेनर कितना भी आपको मोटिवेट करे ये लेने के लिए, कि कहीं ना कहीं आपकी किडनीज़ को नुकसान करेंगे, आपके बाल गिरने लगेंगे, आपको gynecomastia हो सकता है, लीवर पे बहुत ख़राब फ़र्क पड़ता है और आपकी जो मैरिटल लाइफ है उसमें भी इफ़ेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि अगर आपकी डिज़ायर कम हो जाएगी तो शायद आप अपने पार्टनर को खुश नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से ये लॉन्ग टर्म आपको नुकसान होगा। दूसरे, आपको प्रोटीन लेने की ज़रूरत है और लगातार आपको फिर एक्सरसाइज और वर्जिश करने की ज़रूरत होगी। अगर आपने अपने आप को बीच में रोक दिया तो फिर आपको और भी ज़्यादा दिक्कत होगी, इवन आपका वेट भी बढ़ सकता है। तो जहाँ ज़रूरत है इसकी, जिन मरीज़ों को ज़रूरत है, जैसे ओल्ड एज में या जिन औरतों को मेनोपॉज हो जाता है उनमें osteoporosis की दिक्कत हो जाती है, वहाँ पे deca durabolin injection बहुत काम की चीज़ है। मसल्स को गेन करने के लिए बहुत काम की चीज़ है, प्रोटीन को एब्जॉर्ब कराने के लिए मसल्स में बहुत काम की चीज़ है। लेकिन अगर एक्सेस होगा तो ये नुकसानदेह होगा। इसलिए आप जब भी इसका चयन करें, बहुत सोच समझ के करें और डॉक्टर की सलाह के बगैर तो इसको बिल्कुल भी ना लें। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो मेरे उन दोस्तों को ज़रूर पसंद आया होगा जो अपना Body Building की प्रैक्टिस में लगे हैं। आप अपने आप को बचाएं और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक कर लें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें। मैं आपको इस तरह के informative, medical informative video share करता रहता हूं। Thank you.